हेलो साथियों, नमस्कार। यदि आप लोग UPPSC की तैयारी करने की प्लानिंग कर रहे हैं या फिर UPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऐसी स्थिति में Current Affairs के वेटेज को आपको जरूर पता होना चाहिए कि आखिर इस परीक्षा में Current Affairs का वेटेज कितना है। यदि मैं बात करूं Current Affairs की, तो इस परीक्षा का लगभग लगभग 30% जो वेटेज है वो Current Affairs का है। प्रारंभिक परीक्षा की बात करें तो प्रारंभिक परीक्षा में 150 क्वेश्चन जीएस के पेपर में पूछे जाते हैं और 150 क्वेश्चंस में से लगभग लगभग 35 से 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं Current Affairs से। अब ये सवाल हमारे दिमाग में अक्सर आता है कि Current Affairs के वो क्या स्रोत हों, कहां से पढ़ें और क्या पढ़ें जिससे कि हमारे Current Affairs के क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा ठीक हो सके। जैसे कि आपको मैंने बताया कि Current Affairs के 35 से 40 क्वेश्चन आते हैं और यदि आपने सही तरीका अपना लिया, जैसे कि मैं बताने वाला हूं, और सही सोर्स यानी सही स्रोत पढ़ लिया, तो ऐसी स्थिति में आपके Current Affairs में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस, लगभग 30 से 32 क्वेश्चन तो आराम से आप ठीक कर सकते हो और यही डिसाइड करेगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं। Current Affairs का बहुत बड़ा रोल है UPPSC के सिलेक्शन में। सो आइए आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि Current Affairs के क्वेश्चंस किस सेगमेंट से पूछे जाते हैं और कहां से पढ़ना है। सबसे पहले हमने कुछ क्राइटेरिया इसमें बांटे हुए हैं Current Affairs के कि कहां कहां से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। पहले तो हम उस पर एक संक्षिप्त नजर डालते हैं, आप चाहो तो इसके स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि Current Affairs कहां से पूछे जा रहे हैं, तो Current Affairs को आप जैसे कि देख पा रहे होंगे कि नेशनल न्यूज से संबंधित Current Affairs पूछे जा रहे हैं। राष्ट्रीय स्तर पे जो भी बड़ी खबरें हैं, राष्ट्रीय स्तर पे जो भी बड़ी खबरें हैं, चाहे वो कोई अधिनियम बना हो, चाहे वो कोई केंद्र सरकार के द्वारा बड़ी परियोजना आई हो, या केंद्र सरकार के द्वारा कोई बड़ा एक लॉन्चिंग की गई हो, चाहे वो अभियान की लॉन्चिंग हो, चाहे वो किसी योजना की लॉन्चिंग हो, या कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बना रही है केंद्र सरकार, या केंद्र सरकार की कोई बड़ी योजना या कोई बड़ी स्कीम है जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकती है, वो इसमें सवाल पूछेंगे। या ज्यादा लोगों को टच करती है, ज्यादा लोगों को टारगेट करती है, ऐसी स्कीम वो पूछी जा सकती है एग्जाम में। साथ साथ में जो बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी में या बहुत ज्यादा चर्चा के विषय के रूप में योजनाएं रहती हैं या कोई मुद्दा रहता है, उससे संबंधित भी सवाल यहाँ पे Current Affairs में पूछा जा सकता है प्रारंभिक परीक्षा में। तो ये नेशनल अफेयर्स को हमें पढ़ना ही पढ़ना है, बहुत अच्छी राष्ट्रीय स्तर पे जो भी बड़ी बड़ी घटनाएं हैं खासतौर पे वो आपको पढ़ना है। कहां से पढ़ना है मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, निश्चिंत रहना है आपको, ठीक है। दूसरे जो सवाल आते हैं अंतरराष्ट्रीय परिदृश्य से, अंतरराष्ट्रीय परिदृश्य या इंटरनेशनल न्यूज से सवाल आते हैं। और इंटरनेशनल न्यूज की बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पे किस देश में इमरजेंसी लगी, किस देश किस देश के राष्ट्रपति को जेल हो गई, किस देश के हाल में ही राष्ट्रपति खत्म हो गए, या फिर भारत के साथ किस देश के साथ कोई समझौता हो गया, कोई एग्रीमेंट हो गया, इस तरीके के जो प्रश्न है। या फिर कोई अभियान हमने चलाया, जैसे कोविड के दौरान आपने देखा था कि हमने अलग अलग अभियान चलाए थे अलग अलग देशों के संदर्भ में उनकी मदद करने हेतु, इस तरीके के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते थे।
उसके साथ साथ में Current affairs में आपसे इस तरीके के भी प्रश्न पूछे जाएंगे। यदि अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात करें तो ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत सारे स्थल होते हैं या प्लेसेस होते हैं जो न्यूज में होते हैं, है ना, कोई जगह है वो न्यूज में है तो उससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। सो अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को आपको जरूर याद रखना है। उसमें कोई बहुत बड़ा पर्सनालिटी है जो कि न्यूज में है, उससे संबंधित प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। भारत का किसी देश के साथ बहुत, बहुत अच्छा संबंध है, किसी व्यक्ति का बहुत अच्छा संबंध है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो बहुत अच्छा कुछ कर रहा है, तो इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसका भी स्रोत क्या होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे पढ़ना है। अब देखो, साइंस से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे साइंस, जैसे खासतौर पे मैं बात करूं नोबेल प्राइज जिसके लिए मिला, या साइंस में किसी चीज की नई चीज की खोज हुई, खोज हुई है, तो Current affairs से संबंधित जो साइंस है वो सवाल यहाँ पे पूछे जाते हैं। वो हम बहुत आसान से एक बुक का नाम बता देंगे, उससे ही वो क्लियर हो जाएंगे। वो बुक हमें जरूर पढ़ना है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। दो बुक्स पढ़नी है और साथ साथ में Exam Drishti, यानी मैं आप लोगों के लिए खासतौर पे एक बहुत अच्छे नोट्स का कंपाइलेशन करके ला रहा हूँ। सो उनको, उन वीडियोस को जरूर देखना है, जिससे कि आपके Current affairs की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। Current affairs का ए वन पॉइंट सॉल्यूशन होने वाला है। हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं एक समाधान सीरीज। समाधान सीरीज में आपको इस टाइप के जो प्रश्न है वो सारे के सारे सॉल्व हो जाएंगे। Current affairs के लिए कहीं और दूसरी जगह जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि एक दो किताबें फिर भी पढ़ें, इसलिए सो that कि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। आप वीडियोस देखेंगे, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसके साथ साथ जब आप किताब भी पढ़ लेंगे तो उसके साथ आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। कॉन्फिडेंस बढ़ना एग्जाम में बहुत जरूरी होता है। तो साइंस से संबंधित पर्सन इन न्यूज, कोई व्यक्ति खबरों में है, कोई व्यक्ति चर्चित व्यक्ति है, किसी व्यक्ति का निधन हो गया जो कि बहुत बड़े स्तर पे चर्चित था, या फिर राज्य के स्तर पे कोई चर्चित व्यक्ति था उसका निधन हो गया, किसी को जो है ऐसा व्यक्ति है जो कि किसी विशेष कारण की वजह से चर्चे में है, तो ऐसे प्रश्न भी यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। दूसरी बात, यहाँ पे प्लेसेस इन न्यूज, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जगह, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्थल जो कि खबरों में रहते हैं, उनसे प्रश्न पूछे जाने की प्रबल संभावनाएं होती हैं। सो ये टॉपिक भी हमें करना है। Awards very very important topic होता है। अवार्ड से संबंधित जो पुरस्कार हैं या सम्मान पुरस्कार हैं, ये सब प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। किसको कौन सा पुरस्कार मिला, अकादमी पुरस्कार किसको, साहित्य अकादमी किसको मिला, या फिर नोबेल प्राइज किसको मिले, तो इस तरीके के प्रश्न आपसे पूछे। राष्ट्रीय स्तर के बहुत सारे पुरस्कार हैं, उन पुरस्कारों को किसने दिया, किसको दिया, कौन संस्था देती है, उसमें क्या मिलता है, इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। इसके लिए हमें तैयार रहना बहुत अच्छे से। ऑपरेशंस वेरी इंपॉर्टेंट। आपने देखा होगा एक देश के साथ दूसरे देश, एक दूसरे देश मतलब एक देश दूसरे देश के साथ एक आपके ऑपरेशंस करते हैं, अभियान चलाते हैं, सैन्य अभ्यास चलते हैं, तो इस प्रकार के प्रश्न भी यहाँ से पूछे जाते हैं अक्सर। सो ये हमें अभियान, डिफरेंट डिफरेंट अभियान पढ़ना है, डिफरेंट ऑपरेशंस पढ़ना है, हमारे एग्जाम में पूछे जाएंगे। Very important. अब जो भी कई बार होता है ना, जैसे कि कोई कमेटी है या कमीशन है, वो बहुत खबरों में रहती है कुछ विशेष कारणों से, तो कमेटी हो गई, कमीशन हो गए, आयोग हो गए, इस प्रकार के प्रश्न भी आपसे पूछे जाएंगे।
इंपॉर्टेंट डेज वेरी इंपॉर्टेंट, ये सवाल पूछा जाता है। आजकल जो ट्रेंड थोड़ा बदला है, जैसे मान लो कोई दिवस है, जैसे ओजोन दिवस, तो ये सवाल बहुत फेवरेट है। ओजोन दिवस सिक्सटीन ऑफ सितंबर को मनाया जाता है, लेकिन हो सकता है कि इस बार वो पूछ ले कि इसकी थीम क्या थी। तो अक्सर अब जो ट्रेंड बदला है उसमें हो क्या रहा है कि आपसे थीम से संबंधित प्रश्न पूछ रहे हैं, तो आप कोई भी दिवस पढ़ें तो उसकी थीम जरूर याद रखें, क्योंकि वो सवाल आपसे पूछा जा सकता है। Books in news very important, जो भी बुक्स हैं खासतौर पे जो खबरों में है, लेटेस्ट कोई बुक जो है लॉन्च हुई है, तो उन बुक्स को आप समझें। कोई ग्रेट पर्सनालिटी के द्वारा, बड़ी हस्ती के द्वारा कोई बुक को लॉन्च किया गया है, किसी बड़े मुद्दे पे कोई बुक लॉन्च हुई है, तो उस तरीके के बुक्स को भी आप जरूर याद रखें, ये एग्जाम में पूछी जाती है। स्पोर्ट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कम से कम आपको तीन से पांच क्वेश्चन इस सेगमेंट से मिल जाएंगे, अकेले स्पोर्ट्स से मिलेंगे। सो इस सेगमेंट को बिल्कुल मत छोड़ना, बहुत अच्छा एरिया होता है और यहां से आप प्रश्न आसानी से कर सकते हो। उसके बाद गवर्नमेंट स्कीम, अब देखो गवर्नमेंट दोनों स्तर पे, राज्य के स्तर पे और केंद्र के स्तर पे जो सरकार की योजनाएं हैं, दोनों प्रकार की योजनाओं को हमें याद रखना है। और अच्छी बात उत्तर प्रदेश की अब ये है कि बहुत सारी देखो जो रनिंग गवर्नमेंट होती है, जैसे एक बार सीएम बने, एक बार बीजेपी चली, दूसरी बार बीजेपी आई, तो अब बहुत सारी स्कीम ना वो पुरानी चल रही है, तो इनको आसान हो जाता है याद करना। इसी तरीके से केंद्र सरकार के स्तर पर भी बहुत सारी योजनाएं पुरानी है, उनको भी याद रखना। इस पूरी गवर्नमेंट के अंतर्गत, मतलब उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो हाल में ही योजनाएं लाई गई उनको जरूर याद रखना, और केंद्र सरकार के द्वारा हाल में ही जो योजनाएं लाई हैं उनको भी याद रखना, और ईयर वाइज याद रखना, उनका योजनाओं का पर्पस क्या है याद रखना है, उनके टारगेट्स ग्रुप क्या है उनका उनको भी याद रखना है। देखो पढ़ने का तरीका है, पढ़ने का तरीका आपका डिसाइड करेगा कि आपका सिलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारे अलग-अलग संगठन होते हैं जो खबरों में रहते हैं, अलग-अलग संगठन जैसे यूएनईपी, जैसे कि डब्ल्यूएचओ, जैसे कि डब्ल्यूएमओ, जैसे कि वर्ल्ड बैंक। तो इन सारी संस्थाओं के बारे में हमें पता होना चाहिए कि किस प्रकार से गवर्न होती हैं, किस प्रकार से इन्हें चलाया जाता है, कौन कहाँ पे इनका हेडक्वार्टर है, क्या इनका कार्य है, इस तरीके की बातें हमें पता होना चाहिए। और साथ-साथ में ऐसी कोई संस्था जो न्यूज में है उसके बारे में हमें खबर होना चाहिए, पता होना चाहिए। और ये भी हम बताएंगे आपको, डिफरेंट डिफरेंट समिट्स होते हैं, सम्मेलन हो रहे हैं विभिन्न चीजों को लेकर के। जी ट्वेंटी की बात करें यदि वर्तमान में, तो इंडिया होस्ट कर रहा है जी ट्वेंटी को। तो इस प्रकार के जो प्रश्न हैं, यदि मैं बात करूं जी सेवन की, जी ट्वेंटी की, या फिर ओपेक की बात करें, तो इन सब के बारे में पता होना चाहिए। सार्क देश के बारे में पता होना चाहिए, सार्क समिट के बारे में पता होना चाहिए, और साथ साथ में हमें बिम्स्टेक के बारे में पता होना चाहिए, आपका ब्रिक्स के बारे में पता होना चाहिए। जो बड़े बड़े समिट्स होते हैं उनके बारे में हमें विशेष खबर रखना है, कहाँ पे हो रहा है, क्या थीम थी, क्या उद्देश्य था, क्या बड़े वहां पे स्टेप्स लिए गए, क्या बड़े डिसीजंस लिए गए, इन सब के बारे में हमें पता होना चाहिए। क्योंकि अब थोड़ा सा वो अंदर जा रहा है एग्जाम में, थोड़े से देखो फैक्चुअल क्वेश्चन अभी भी UPPSC में खूब पूछे जा रहे हैं, लेकिन अब वो थोड़ा सा एडवांस हो रहा है, तो एक ही टॉपिक से वो क्या करता है, एक ही क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन भी डाल दे रहा है। तो हम थोड़ा सा यदि डेप्थ में पढ़ेंगे, थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, तो हम वो प्रश्न भी आसानी से कर लेंगे।
उसके बाद स्टेट का Current affairs वेरी इंपॉर्टेंट, राज्य से संबंधित। अब देखो राज्य से संबंधित यदि कोई स्पोर्ट है तो आपको याद रखना है, राज्य से संबंधित कोई न्यूज है, राज्य से संबंधित डेज है कोई, राज्य से संबंधित कोई स्कीम है, राज्य से संबंधित कोई ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, तो ये सारी की सारी बातें आपको याद रखना है, है ना। उसके बाद अर्थ की वेरी इंपॉर्टेंट है ना, अर्थ की से संबंधित बहुत सारे सवाल आते हैं। इकोनॉमी से लेटेस्ट जो देश में चल रहा है अर्थव्यवस्था में, उससे संबंधित सवाल आएंगे। ये खासतौर पे जो सवाल होते हैं वो इकोनॉमिक सर्वे और बजट से होते हैं, है ना, इकोनॉमिक सर्वे और बजट से होते हैं। राज्य का भी आपको बजट पढ़ना है और यूनियन यानी केंद्र का भी बजट पढ़ना है, दोनों का आपको बजट पढ़ना है, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना है। और फिर आप देखोगे कि इकोनॉमी के ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपसे निकलना शुरू हो जाएंगे। मेजरली इकोनॉमी से जो प्रश्न होते हैं वो Current affairs से रिलेटेड होते हैं, और यदि आप इन सबको कर लेते हो अच्छे तरीके से तो आपके Current affairs के बड़े-बड़े टॉपिक्स हैं जहां से आपके क्वेश्चंस ठीक हो सकते हैं। अब सवाल उठता है कि कहां से पढ़ें सर, है ना, सोर्स क्या हो पढ़ने का। देखो सोर्स क्या हो सकता है, पहला सोर्स तो ये है आपके लिए कि अभी से यदि आप पढ़ रहे हैं तो पहला सोर्स आप एक बुक आती है घटनासार, तो आप उसे पढ़ सकते हैं, ठीक है, ठीक किताब है, अच्छी किताब है, कोई दिक्कत बहुत ज्यादा है नहीं इसमें, तो ये किताब आप पढ़ सकते हो। और लास्ट में एग्जाम के टाइम पे ही एक दृष्टि करके घटना चक्र वालों की एक किताब आती है, वो भी आप पढ़ सकते हो। दृष्टि एक किताब आती है, वो भी पढ़ सकते हो। ये घटना चक्र वालों की है, याद रखना है ना, घटना चक्र वालों की है। अब देखो ये तो ये दो बुक होगी, बस इन दो बुक से ज्यादा नहीं पढ़ना है। उसके बाद वैल्यू एडिशन में क्या करना है, देखो हम आ, क्या बोल रहे हैं आपके लिए कि हम आपके लिए एक समाधान सीरीज लाकर ला रहे हैं, और समाधान सीरीज में आपको Current affairs का मतलब वन पॉइंट सॉल्यूशन, सारे Current affairs यहाँ पे होंगे UPPCS के लिए। हम आपके लिए क्या करने वाले हैं कि मंथली Current affairs की सीरीज लाने वाले हैं। हम जून का Current affairs, जुलाई का Current affairs, यानी 2022 का, 2022 जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल तक का Current affairs हम आपको यहाँ पे इन पूरी प्लेलिस्ट में दे देंगे। साथ साथ में जिस तरीके से मैंने आपसे टॉपिक वाइज की बात, इसी तरीके से टॉपिक वाइज एक एक टॉपिक करके हम आपको सारे के सारे Current affairs को आपको प्रोवाइड करेंगे। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, Exam Drishti पे आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको वन पॉइंट सोल्यूशन है तैयारी के लिए। अब बात आती है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जिनके पास, जिनको तैयारी करना है, बहुत गाइडेंस नहीं है कि कैसे क्या तैयारी करें, तो आप लोगों के लिए दिशा बैच Exam Drishti की पूरी टीम लेके आई है दिशा बैच। दिशा बैच में हम आप लोगों के लिए 350 घंटे की क्लासेस दे रहे हैं, 350 घंटे की स्मार्ट क्लासेस पीटी के ओरिएंटेड, यानी प्रीलिम को दृष्टिकोण से, प्रीलिम के दृष्टिकोण से क्लासेस हैं। इसमें आपको सीसेट का बैच फ्री मिलेगा, टेस्ट सीरीज आपको प्रीलिम की फ्री मिलेगी। इसमें अच्छी बात है कि एक मेंटर मिलेगा, एक गाइड मिलेगा आपको, जो कि आपको गाइड करेगा कि किस तरीके से आपको एग्जाम की तैयारी करना है, किन चीजों को पढ़ना है, क्या छोड़ना है, सब कुछ अब आप सोच रहे होंगे सर ये बैच मिलेगा कहाँ, तो Exam Drishti का ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में दी गई जो लिंक है एप्लीकेशन की वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप डाउनलोड करने के बाद उसे रजिस्टर करना, रजिस्टर करने के बाद उसमें आप बैचेस में जाएंगे या कोर्सेज में जाएंगे, कोर्सेज में जाओगे तो आपको पहले ही नंबर पे दिशा बैच दिखेगा। दिशा बैच को आपको परचेस कर लेना और अपनी क्लासेस को शुरू कर देना है आसान तरीके से। अब देखिए, यदि आपको फिर भी कोई डिटेल या कोई भी डाउट हो रहा है तो आपके एक स्क्रीन पे एक नंबर दिया गया है सेवन जीरो ट्रिपल वन टू सेवन और टू टू सिक्स, तो इसको आप जो है, अ, नोट करके आप कॉल कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो current affairs बहुत इंपॉर्टेंट है। हम Exam Drishti की टीम भी आपके लिए पूरा currentaffairs ला रही है, साथ साथ में आप लोग भी पढ़ते रहिए और इस बार सिलेक्शन वाला साल मनाएंगे और इस बार हम लोग सिलेक्शन लेके रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो 14 मई को हम सिलेक्शन की लकीर खींच के आएंगे, प्रीलिम क्वालिफाई करके आएंगे, क्योंकि प्रीलिम में currentaffairs का बहुत इंपॉर्टेंट वेटेज है, बहुत महत्वपूर्ण वेटेज है। सो प्लीज स्टे ट्यून्ड, बने रहिए Exam Drishti के साथ। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।